पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि जब किस तरह से Benjy के माता-पिता ने जब उसको पासबुक दिया, Benjy को बैंक का खाता, तो Benjy ने चुपचाप उसे रख लिया अपने पॉकेट में। यहाँ तक कि उसके माता-पिता ने सोचा था कि ये तो सीधा साधा आदमी है, तो ये पासबुक हमें फिर लौटा देगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। Benjy ने जब पॉकेट में रख लिया तब इन लोगों का दिमाग ठनका। ठीक है, चलिए आगे पढ़ते हैं क्या हुआ उसके बाद। इस वीडियो में पूरा चैप्टर ख़त्म कर देंगे, लास्ट तक देखते रहिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अच्छा लगता है लाइक देख करके, और अच्छा लगे तो कमेंट भी कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Benjy's mother and father did not speak. Benjy के माता पिता ने कुछ नहीं कहा। ए स्ट्रेंज ट्रेमर, ट्रेमर का मतलब होता है, ट्रेमर का मतलब होता है कंपन, एक अलग, एक विचित्र तरह का कंपन। A strange tremor of a peculiar emotion, peculiar मतलब होता है विचित्र, अजीब, इमोशन मतलब भावना, एक अजीब भावना वेंट थ्रू देम बोथ, उन लोगों से होकर के गुजरी, मतलब एक अजीब सी भावना उनके मन में आई, ये क्या हो गया। ए मिक्सर ऑफ डिसअपॉइंटमेंट, उस भावना में निराशा भी थी, फियर डर भी था, प्राइड और गर्व भी था, घमंड भी था कि मेरा बेटा अब इतना बड़ा हो गया, डर भी था कि अरे बाप रे इसने तो पासबुक रख लिया जेब में, अब क्या होगा, एंड पेन और दर्द भी था कि बेटे ने तो फिर कुछ थैंक यू नहीं कहा, धन्यवाद नहीं दिया, कुछ भी नहीं कहा, बस एक स्माइल दिया और पासबुक रख लिया। ठीक है, तो वो जो भावनाएं गुजरी उसके दिल से, तो उस भावना में पेन, प्राइड, फियर, डिसअपॉइंटमेंट, ये सब कुछ था। The amount of the amount in Benjy's passbook, Benjy के पासबुक में जो अमाउंट था, जो पैसा था, was more than they themselves had ever amassed from the earth in their lives. उन लोगों ने अपनी ज़िंदगी में अपने ज़मीन से जितना पैसा कमाया था उससे ज़्यादा पैसा था। उसके पिता ने अपनी ज़िंदगी में, पूरी ज़िंदगी में जितना पैसा कमाया उससे ज़्यादा पैसा उसके पासबुक में Benjy ने बस मुर्गियों के अंडे बेच के जमा कर लिए थे। दे डिड नॉट होप, उन लोगों ने आशा नहीं किया था, and did not mean that Benjy should give it back to them, और ये भी नहीं सोचा कि Benjy फिर उसे दोबारा उन्हें दे देगा। ठीक है, but there was something about the silence, लेकिन उनकी चुप्पी में, वो जो चुप थे, उनकी चुप्पी में, साइलेंट में कुछ था, कुछ बातें थी जो उसकी चुप्पी में छुपी हुई थी। Simply finality of his putting the passbook into his pocket that struck them like a blow in the face.
जो उस Benjy ने जो उस पासबुक को अपने पॉकेट में रख लिया, इस बात ने उनके दिल पर एकदम स्ट्रक, एकदम एकदम तगड़ा वार किया, एकदम चोट किया इस बात ने। They had expected something else, उन लोगों ने कुछ अलग एक्सपेक्ट किया था, कुछ अलग सोचा था। ए वर्ड ऑफ thanks, कि वो उसे thank you कहेगा या धन्यवाद के कुछ शब्द कहेंगे। परहैप्स अ कंसेशन, या फिर कुछ कंसेशन ही करेगा, ठीक है। कंसेशन का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे? कंसेशन का मतलब होगा कुछ कुछ रियायत या कुछ गुंजाइश थी। ए विलिंगनेस, एक विलिंगनेस या एक धन्यवाद। That they should share the money, कि उसे कहते, वो अपने पिता को कहता Benjy, उसने सोचा था कि Benjy हमें कहा, हमें कहे कि वो पैसे शेयर करें, मतलब अपने पिता को भी देता वो। They had helped to save, जो उस पैसे को बचाने के लिए जो उसके माता पिता ने जो मेहनत किया था उसके लिए वो कहता कि आप भी थोड़ा पैसा रख लीजिए इसमें से, ऐसा उन लोगों ने कुछ एक्सपेक्ट किया था। It hurt them momentarily that Benjy should appear so completely indifferent to them and to all they felt. और उन लोगों ने जो सोचा था, जो महसूस किया था, उस सबसे कम्प्लीटली डिफरेंट, बिल्कुल अलग, ठीक है, बिल्कुल अलग Benjy दिख रहा था। Benjy जो है उन लोगों ने जो आशा किया था उससे बिल्कुल अलग Benjy था। Then they remembered why it was, तब उन लोगों उन लोगों को याद आया कि ऐसा क्यों हुआ। It was because Benjy was still simple, ये इसलिए क्योंकि Benjy अभी भी सीधा साधा था, सुदा बुदा था, मंद बुद्धि का था। There were shades of feeling, feeling के शेड्स मतलब एकदम भावनाओं से भरे हुए, and conduct that were beyond his understanding, और उनकी अंडरस्टैंडिंग से परे, उनके सोच से, उनके समझ से परे जो Benjy ने व्यवहार किया था वो इसलिए क्योंकि वो अभी भी पागल था, उन लोगों के नज़र में तो वो पागल ही था, मंदबुद्धि था। They were touched with pity for him and understood, उन लोगों ने Benjy को प्यार से टच किया, एकदम दया की भावना से, और इस बात को समझा कि इसने क्यों नहीं धन्यवाद कहा, thank you कहा, ठीक है। उसके बाद है what I what are you going to do with the money they said. उन लोगों ने उन लोगों ने मतलब उसके माता पिता ने, Johnson एंड Johnson की बीवी, उसने कहा, उन लोगों ने कहा कि तुम इस पैसे को लेकर के क्या करोगे। I am going to buy a piece of land, Benjy said. Benjy ने कहा कि मैं एक ज़मीन खरीदने जा रहा हूँ। Lands, they said, what land, where, ज़मीन। अब इन्हें आश्चर्य लग गया कि अरे वाह, ये जो पागल लड़का है, ये जो मंदबुद्धि बेटा है मेरा, ये ज़मीन खरीदने की बात कर रहा है, ज़मीन, एकदम आश्चर्य हो गए, कहाँ कहाँ खरीदोगे।
Mister Whitmore wants to sell the four acres next to us. Benjy ने कहा कि मिस्टर विटमोर नाम के आदमी हैं जो हमारे ठीक सामने रहते हैं, उन्होंने ज़मीन बेचने की बात की है, चार एकड़ ज़मीन वो बेचेंगे। बट बेंजी दे सेड, लेकिन उसने कहा कि Benjy how did you know, तुम्हें कैसे पता चला? How did you find out, तुमने कैसे पता लगाया? Benjy had a simple answer, Benjy को का एक सिंपल सा आंसर था, सिंपल आंसर दिया बेंजी ने। I asked Mister Whitmore, he said, उसने कहा कि मैंने व्हिटमोर से पूछा कि क्या आप ज़मीन बेचेंगे? वेल they said, उन लोगों ने कहा कि अच्छा, that is a very good idea, बहुत ही अच्छी आइडिया है, अ वंडरफुल गुड आइडिया, बहुत ही एकदम ज़बरदस्त आइडिया है। You couldn't do anything better, तुम इससे बेटर नहीं कर सकते थे, मतलब एकदम तुमने जो किया बहुत अच्छा किया है। एज टाइम वेंट ऑन, जैसे जैसे समय बीतता गया, and Benjy acquired the land, और बेंजी ने ज़मीन खरीद लिया। His father and mother not only felt, उसके माता और पिता ने न केवल महसूस किया, not only felt that it was a good idea, न केवल यह महसूस किया कि यह एक अच्छा आइडिया था, but they felt very proud of him, बल्कि उसने उस पर बहुत गर्व भी किया, उसके माता पिता ने उस पर गर्व भी किया कि मेरा बेटा इतना बड़ा हो गया है। They had that kind of pride, उसके मन में इस तरह का घमंड था, in simple minded man that taken his first step in normal, कि इसके बेटे ने पहला ऐसा कदम उठाया जो नॉर्मल व्यक्ति की तरह, जो जैसे नॉर्मल व्यक्ति, जो जो आदमी ठीक है उसके तरह, उस उन लोगों के नज़र में बेंजी पागल था, बेंजी मंद बुद्धि था, ठीक है। तो उन लोगों के मन में इस बात का घमंड था कि चलो मेरे बेटे ने पहला स्टेप तो नॉर्मल व्यक्ति की तरह लिया, एडल्ट थिंग्स, एक वयस्क व्यक्ति की तरह तो लिया पहला कदम। इट वाज वंडरफुल, ये एकदम आश्चर्यचकित जनक था। Too that he had taken the step without help, कि उसने जो कदम उठाया था वो बिना किसी के मदद के उठाया था। विदाउट फोर्स और प्रमोटिंग प्रॉम्प्टिंग, बिना किसी फोर्स के दबाव के या फिर बिना किसी सुझाव के। All his life they had treated him as a child, उसके पूरी ज़िंदगी में अभी तक उन लोगों ने उसके साथ एक बच्चे की तरह व्यवहार किया था। That will not grow up and now, वो अब आगे नहीं बढ़ेगा, मतलब वो व्यवहार अब आगे नहीं बढ़ेगा। एंड नाउ, और अब suddenly he had grown up, और वो अचानक आज इतना बड़ा हो गया कि अभी तक तो उसने उसके साथ बच्चे की तरह व्यवहार किया था और वो आज इतना बड़ा हो गया। दाउ यद्यपि they could scarcely realise it, कि वे लोग इस बात को शायद ही महसूस करते। Benjy was a man of property, Benjy अब प्रॉपर्टी वाला आदमी हो गया था, इस बात को उन लोगों ने महसूस नहीं किया, ठीक है।
कि Benjy के पास अब अपनी ज़मीन हो गई थी। इसके माता पिता के पास जो ज़मीन थी वो तो गिरवी पड़ी हुई थी दूसरे के पास। ठीक है, हाँ आगे पढ़ते हैं। For the next four or five years, अगले चार और पाँच साल में Benjy went on creating more houses for more hens. Benjy अधिक मुर्गियों के लिए अधिक घर बनाने लगा। And then selling more eggs and making more money, और अधिक से अधिक अंडे बेचने लगा और अधिक से अधिक पैसे कमाने लगा। He was still a simple man, लेकिन वो अभी भी एक सिंपल आदमी था। He could not have made a pair of boots, उसने अभी तक एक जोड़ी जूता भी नहीं बनाया नया। ठीक है, एकदम काम में मग्न रहता था। He knew nothing about the stock markets, वह स्टॉक मार्केट के बारे में भी कुछ नहीं जानता था। स्टॉक मार्केट समझते हैं ना, जहाँ पे सामान सब गोदाम रहता है, जहाँ पे इकट्ठे सामान को बेच सकते हैं, घूम घूम के नहीं बेचना पड़े। But he knew everything about a hen, लेकिन इतना तो वो नहीं जानता था, लेकिन वो एक मुर्गी के बारे में सब कुछ जानता था। His hens were still to him what the earth was to his parents. अभी भी मुर्गी उसके लिए उसी तरह सब कुछ था जिस तरह उसके माता पिता के लिए उनकी ज़मीन। All he had and all he understood, जितना जैसे उस उसके माता पिता के पास वो ज़मीन थी चार एकड़, उसी तरह उसके पास उसके लिए सब उसकी सब उसका सब कुछ उसकी मुर्गियां ही थी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। There was only one difference between Benjy's hens and his parents' land. बस एक ही अंतर था Benjy की मुर्गियों में और उसके माता पिता के ज़मीन में। The hens belonged to Benjy, वो जो मुर्गियां थी वो Benjy की अपनी मुर्गियां थी। The land had never belong to his parents, लेकिन वो ज़मीन कभी भी उसके माता पिता के नहीं थे, क्योंकि वो ज़मीन हमेशा से उनके माता पिता ने अथी मतलब भाड़े पर दे दिया था, गिरवी लगा दिया था। Who had rented it now for forty years, चालीस साल से वो ज़मीन गिरवी रखे हुए थे। ऑन अ ईयरली टेनेंसी, साल भर के टेनेंसी पर, ठीक है, साल भर पर, मतलब एक साल के लिए पैसा दे देता है, उस हिसाब से चालीस साल का पैसा उन लोगों ने, उसके पिता ने पहले ही उस ज़मीन का उठा लिया था। From a man named Sanders, एक आदमी जिसका नाम सैंडर्स था, उससे। They had often spoken of buying the land, वो हमेशा ज़मीन खरीदने की बात करते, उस ज़मीन को खरीदने की जो सैंडर्स को उसने गिरवी रखा था चालीस साल के लिए, वो हमेशा बात करते थे कि ज़मीन खरीद लेते हैं। But somehow the scheme never came to anything, लेकिन कभी भी किसी तरह का स्कीम नहीं आया, उसके दिमाग में कुछ तरीका नहीं आया कि कैसे खरीदें, पैसा रहेगा तब ना, पैसा कैसे आएगा। उसके पिता तो हमेशा भाषण देने में लगे रहते थे, एकदम आलसी आदमी था उसका पिता, तो कैसे पैसा आता, कमाता नहीं था। It was easier for Benjy's father to stand at the door and talk. उसके पिता के लिए, Benjy के पिता के लिए दरवाजे पर बैठकर बात करना ही इजी था, आसान बात था। और to talk in the pulpit, और पल्पिट मतलब मंच पर भाषण देना ही आसान था। एंड ट्रस्ट इन गॉड, और भगवान में विश्वास करना ही उसके पिता के लिए आसान था, काम करना नहीं, मेहनत करना नहीं। Than to make a business proposition, एक बिजनेस करे, एक प्रतिज्ञा करे, व्यापार करे, व्यापार करने की प्रतिज्ञा करे, मेहनत करे, इस तरह का वो नहीं चाहता था, ये उसके लिए यही आसान था भाषण देना। एंड now, और अब एट सिक्सटी फाइव, पैंसठ साल की उम्र में, they were too old to think of buying land. Land होना चाहिए यहाँ पे। वे इतने बूढ़े हो गए थे कि अब उनके लिए ये सोचना बहुत मुश्किल था कि ज़मीन को कैसे खरीदें। ठीक है, यहाँ पे क्या होना चाहिए, लैंड होना चाहिए। Even if there had been any money for buying land, उन लोगों के पास पैसा भी नहीं था कि ज़मीन को खरीद सके, तो कैसे खरीदते। अगला पैराग्राफ है, and suddenly the land was for sale, और अचानक से उस ज़मीन को बेचने बेचने का प्रस्ताव आ गया। वो जो सैंडर्स था वो उस ज़मीन को बेचना चाहता था। दियर लैंड, उनकी ज़मीन, The Earth, उनकी ज़मीन, which was all they had, जो उसके लिए सब कुछ थी, Johnson के लिए, उसके पिता के लिए, माता पिता के लिए जो ज़मीन सब कुछ था, उसी ज़मीन को आज सैंडर्स जो था वो बेचना चाहता था, बेचने का ऐलान कर दिया। The town was spreading, शहर बढ़ रहे थे। The man named Sanders said, Sander नाम का जो व्यक्ति था उसने कहा कि शहर जो है वो बढ़ रहा है, मतलब शहर में कल कारखाने उद्योग धंधे बढ़ रहे हैं, ठीक है। And everywhere people wanted land for building, और हर जगह लोग बिल्डिंग बनाने के लिए ज़मीन की मांग कर रहे हैं। Either he must sell the land for building और he must sell the land to them. अब उनको उस सैंडर चाहता था कि वो जो ज़मीन है वो या तो बिल्डिंग बनाने वाले को बेच दिया जाए या वो ज़मीन उस Johnson को बेच दिया जाए जिसकी ज़मीन थी। तो अब सैंडर स्वाभाविक बात स्वाभाविक बात है कि सब अपनी ज़मीन बेच करके पैसे कमा रहा है, तो सैंडर भी चाहता था कि मैं इस ज़मीन को बेच दूँ, क्यों वो खाली ज़मीन रखेगा। वो चाहता था कि इस ज़मीन को या तो Benjy का पिता जिसका ज़मीन था, अपना ज़मीन था, उसको वो ले ले, ठीक है, चालीस साल के रेंट दे करके जो उसने खरीदा था, या फिर वो ज़मीन किसी बिजनेसमैन को बेच दे बिल्डिंग बनाने के लिए, ठीक है। अब क्या हुआ, अब तो अब इसे इन लोगों के पास इतना पैसा था नहीं कि ये ज़मीन खरीदने जाता, खरीदता। They felt lost and distressed, distracted. वे लोग, उन लोगों ने सोचा, फेल्ट मतलब महसूस किया, लॉस्ट कि हम लोग इस ज़मीन को, हम लोगों ने इस ज़मीन को खो दिया, या फिर डिस्ट्रैक्टेड, एकदम विचलित हो गए वे लोग, डिस्ट्रैक्टेड विचलित हो गए। They had lived a vague, वे एक अस्पष्ट, एक अनिश्चित जिंदगी जीने लगे। ट्रस्टिंग लाइफ विदाउट सिस्टम, जिंदगी को बिना किसी सिस्टम के, बिना किसी तरीके के विश्वास करने लगे। With a simple minded son to rear, उसके सामने जो सिंपल माइंडेड सन था, बेटा था। With an infinite with in God, faith in God, एक इनफाइनाइट फेथ, एक अनंत विश्वास भगवान में था उनका। But with little little or no faith in fertilizers, लेकिन उपजाऊपन में, काम करने में उनका विश्वास नहीं था। ठीक है, ऐसे ज़िंदगी में वे विश्वास रखते थे। एज अ रिजल्ट, परिणाम स्वरूप, दे हैड नथिंग, उन लोगों के पास कुछ नहीं था। इवन The Earth, धरती भी, which they had regarded as inviolate, और वो धरती जिन्हें वे अखंड समझते थे, इनवायलेट समझते थे कि उनसे कभी जुदा नहीं होगी, अब वो भी वाज not theirs, वो भी उनकी अब नहीं रही। And was about to be taken away from them, और वो ज़मीन भी अब उन लोगों के पास से जाने वाली है। ठीक है, डीपली एंड पेनफुली अपसेट, वे लोग एकदम भीतर तक दर्दनाक दर्दनाक तरीके से अपसेट थे। They went to the man named Sanders, वे लोग सैंडर नाम के व्यक्ति के पास गए। And told him how it was, और उसे कहा कि ये कैसे होगा। I don't see no way of getting the money, Benjy's father said. Benjy के पिता ने कहा कि मुझे कोई रास्ता नहीं सूझ रहा है कि मैं पैसा कहाँ से लाऊं। So we must get out at Michaelmas, that's all. इसलिए अब मुझे माइकल मैस के पास जाना पड़ेगा। माइकल मैस मतलब, माइकल मैस का मतलब होता है जो एक पर्व त्योहार होता है। अब उन्होंने कहा कि अब मैं जा रहा हूँ तीर्थ यात्रा पर, मुझे जाना पड़ेगा सब कुछ छोड़ छाड़ के, इस तरह से। डोंट यू वरी, उसने कहा कि डोंट यू वरी, चिंता मत करें। Sanders said don't surprise me, you can't see your way to do it. Don't surprise me, मुझ पर सरप्राइज ना हो, चकित ना हो कि आपको रास्ता नहीं मिल रहा है कुछ करने का। But I can tell you this, लेकिन मैं आपको ये कह सकता हूँ, if you can't buy it, आप इसे नहीं खरीदेंगे, somebody not far away will, तो दूसरा व्यक्ति इसे खरीदने से दूर नहीं रहेगा। मतलब अगर आप नहीं खरीदेंगे तो दूसरा व्यक्ति भी, दूसरा व्यक्ति इसे आराम से खरीद सकता है, खरीद लेगा।
अब आएगा कहानी में twist. Who will buy it they said, उन लोगों ने कहा कि इसे कौन खरीदेगा इस ज़मीन को, उसकी ज़मीन को, Johnson की ज़मीन को, ठीक है। Benjy he said, sender ने कहा कि उस खरीदने वाले का नाम है Benjy. ओ my God, ये क्या हो गया। They went home feeling that, वे लोग ये सोचते हुए, ये महसूस करते हुए घर गए, this was the supremely important moment of their lives, उनकी ज़िंदगी का सबसे इम्पोर्टेंट मोमेंट था, क्षण था, जब उन लोगों ने सोच सुना कि उसका अपना बेटा उसकी ज़मीन को खरीद रहा है, जो 40 साल से रेंट पर लगा हुआ था, 40 साल से उस गिरवी रखा हुआ था जिस ज़मीन को, वो ज़मीन आज उसका बेटा Benjy खरीदने वाला है। It seemed like the moment of reward, ये एकदम ऐसा मोमेंट था, ऐसा क्षण था जैसे उसे कोई रिवार्ड, कोई पुरस्कार, कोई बहुत बड़ा इनाम मिल गया हो। If their faith had been shaken it was now completely whole again, और ऐसा लग रहा था कि उनका जो विश्वास था भगवान में जो हिल गया था वो फिर से कंप्लीटली कंप्लीट हो गया, विश्वास फिर से भगवान में जग गया। They saw that, उन लोगों ने देखा, there could be joy and satisfaction and ultimate good even in the rising raising of simple minded son, कि उसका जो बेटा है, जो सिंपल माइंडेड सन है, जो मंद बुद्धि बेटा था, वो किस तरह से ऊपर उठ रहा है, ये बात सुन के उन्हें पूरा बहुत आनंद हुआ और बहुत संतुष्टि भी हुई, सेटिस्फैक्शन भी हुई। We never knew Benjy, Benjy, अब देखिए उन लोगों ने कहा Benjy से कि हम लोग कभी नहीं जानते थे Benjy, we never even suspected, हम लोगों ने कभी संदेह भी नहीं किया होगा, कभी सोचा भी नहीं होगा। They said, उन लोगों ने कहा, what made you do it, what are you doing, what are you going to do, what made you do it, तुमने ये कैसे किया, तुम क्या करने जा रहे हो। अब इन लोगों का दिमाग ठनक रहा था कि Benjy अब क्या करने जा रहा है, क्या सब करेगा। पहली बात तो उसने दूसरे ज़मीन खरीद ली 4 एकड़, अब उसके पिता की जो ज़मीन थी वो भी खरीद लिया उसने, खरीदने जा रहा था। तो Benjy ने कहा कि I am going to put up more incubators house, Benjy said, Benjy ने कहा कि मैं अधिक से अधिक इंक्यूबेटर हाउस बनाने जा रहा हूँ। बताया था कल आप लोगों को, इंक्यूबेटर हाउस का मतलब होता है, देखिए इसमें छुपा हुआ है क्यूब, क्यूब का मतलब होता है घन, तो इंक्यूबेटर हाउस का मतलब होता है जो गोल गोल चौकोर जो मुर्गी के रखने के लिए जो घर होते हैं उसे इंक्यूबेटर हाउस कहा जाता है, ठीक है। तो उसने कहा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा इंक्यूबेटर हाउस लगाने जा रहा हूँ। अगेन पुनः, as when they had given Benjy the passbook they did not speak, जिस तरह उन लोगों ने Benjy को पासबुक दिया था तब Benjy ने कुछ नहीं कहा था। सेम टू सेम They had expected something else, उन लोगों ने इस वक्त भी कुछ अलग एक्सपेक्ट किया था, कुछ अलग आकांक्षा उनके मन में थी कि उस वो बेटा बोले कि पिताजी मैं आपके लिए ज़मीन खरीद रहा हूँ, आपको गिफ्ट देने के लिए खरीद रहा हूँ, ठीक है। तो इन लोगों ने ऐसा एक्सपेक्ट किया था, लेकिन यहाँ पर तो बात फिर उल्टी पड़ गई कि Benjy ने कहा कि मैं मुर्गियों को पालने के लिए ज़्यादा इंक्यूबेटर हाउस बनाने के लिए ज़मीन खरीद रहा हूँ। Without quite knowing what a word, a small concession perhaps, कि कुछ शब्द नहीं बोले, कम से कम कुछ कंसेशन ही देते देता वो उसका बेटा। एन अश्योरेंस, कुछ अश्योरेंस ही देता, कुछ आश्वासन ही देता। That things would go on as before, कि सब कुछ अब पहले जैसा हो जाए, हम खुश हो जाएंगे, इस तरह से कुछ बोलता अपने बाप को। बट there was nothing, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। Only the same simple finality as when Benjy had taken possession of the passbook, और इस वक्त भी उसी तरह उसने स्माइल दिया, उसी तरह उसका हाव भाव था जिस तरह से पासबुक लेते वक्त में पहली बार उसके चेहरे का हाव भाव था। They were momentarily pained, इस वक्त भी उन्हें बहुत दुख हुआ उनके माता पिता को। Then they knew again why it was, अब फिर उन लोगों ने सोचा कि ऐसा क्यों हुआ। There are some things which are forgivable to a simple minded man, कुछ कुछ बातें हैं जो मंद बुद्धि इंसान को माफ़ कर देना चाहिए। तो उन लोगों ने सोचा कि मेरा बेटा तो सिंपल माइंडेड आदमी है, मंद बुद्धि आदमी है, पागल आदमी है, तो इसको माफ़ कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए, माफ़ कर दिया। The simple minded as they knew quite well do not always understand, ये जो सिंपल माइंडेड इंसान है वो हमेशा ये सब बात नहीं समझते हैं, ठीक है, ये बात इनके माता पिता अच्छे से जानते थे। उसके बाद अगला पैराग्राफ है, बाय द टाइम, समय के अनुसार, Benjy was almost forty, Benjy चालीस साल का हो चुका था। And it was only to them that he remained a simple minded man, और उनके माता पिता के लिए अभी भी वो एक मंदबुद्धि बालक ही था। As his new hygienic chicken houses began to cover first one strip of their father's former land and then another. As his new hygienic chicken houses, अब नई अच्छी चिकन के हाउसेज, मुर्गियों के घर, बिगेन टू कवर, कवर करने लगा, ढकने लगा, मतलब बनने लगे घर मुर्गियों के। फर्स्ट वन स्ट्रिप, स्ट्रिप का मतलब होता है पट्टी, जमीन की पट्टी, of his father's former land, former land का मतलब होगा पुरानी जमीन, पिता की जो पुरानी जमीन थी, तो अब तो जमीन पिता की नहीं रही, अब ज़मीन किसकी हो गई? Benjy की, क्योंकि Benjy ने उसे खरीद लिया। तो उस ज़मीन पर अब वो ज़्यादा से ज़्यादा एकदम ज़बरदस्त मुर्गियों के फॉर्म, मुर्गियों का घर बनाने लगा। With the grey patches of hen dung, भूरे रंग की, ग्रे कलर की मुर्गियों के डंग से, डंग मतलब होता है गोबर, मुर्गियों के गोबर से, eating their way into the brown tilled earth ही, उसके ब्राउन टिल्ड अर्थ पर, उसके पिता की जो भूरी जमीन थी, एकदम बंजर जमीन जो थी जिस पर उसका पिता कुछ नहीं करता था, उस पर अब मुर्गियों के गोबर के ढेर पड़ने लगे। He began to be the largest poultry farmer on that side of the town. वो अपने शहर का सबसे बड़ा पोल्ट्री फार्मर बन चुका था। In appearance he had changed too, अब उसकी आकृति भी बदल चुकी थी। अपीयरेंस का मतलब होता है उसका आकार, आकृति, ठीक है, Benjy का शरीर का बनावट। Always big limbed he had now become rather fat. अब लंबे लंबे उंगलियां वाले, जो लंबी लंबी पैर, लंबे लंबे शरीर वाला जो अंग था, अब वो इंसान, वो जो Benjy था, अब वो मोटा भी हो चुका था। His eyes were still a simple blue, लेकिन उसकी आंखें अभी भी ब्लू कलर की, सा एकदम सीधा साधा ब्लू कलर का आंख था, नीले कलर का। एंड सॉफ्ट फेयर हेयर, अभी भी उसका जो बाल था एकदम सॉफ्ट फेयर हेयर था। उसके बाद क्या है, still fair hair still grew thickly on his face, और इसके जो मोटे मोटे बाल थे अभी भी उसके चेहरे पर ऐसे ही दिख रहे थे। बट now, लेकिन अब, सेट इन फैट फ्लेश, अब वो मोटे फ्लेश में, फ्लेश मतलब होता है मांस, ठीक है, मोटा चमड़ी में, the eyes seemed much smaller, उसकी जो आंखें थी अब एकदम छोटी लग रही थी, क्योंकि बहुत मोटा हो गया था वो, तो आंखें छोटी लग रही थी। They were no longer the eyes of a simple minded man, अब उसकी आंखें किसी मंदबुद्धि इंसान की आंखें नहीं लग रही थी। They were the eyes of man, अब वो उस व्यक्ति की आंखें लग रही थी, who in a simple way is quite cunning, जो साधारण तरीके में बहुत बड़ा, बहुत चालाक इंसान होता है, धूर्त आदमी होता है ना, एकदम चालाक, उस तरह से उसकी आंखें अब लग रही थी। अगला पैराग्राफ चलते हैं सैंतीस नंबर। नो वन, कोई नहीं, बट Benjy, लेकिन Benjy, एट दिस टाइम, इस समय, न्यू, जानता था, how many hens and chickens he possessed, कि कितने सारे चिकन उसके पास थे, कितने सारी मुर्गी और मुर्गी के बच्चे उसके पास थे, ये कोई भी नहीं जानता था, लेकिन Benjy जानता था। No one knew how many eggs the collective system lorries, lorry मतलब होता है जो सामान ढोने वाला जो गाड़ी होता है उसको लॉरी कहते हैं।
तो वो जान, कोई नहीं जानता था कि कितने सारे अंडे लॉरी में लाए जाते हैं और ले जाए जाते हैं हर एक सप्ताह। No one knew the amount of his passbook, कोई उसके पासबुक का अमाउंट पैसा नहीं जानता था कि उसके पासबुक में कितने पैसे हैं। It was possible to gauge his progress only by the new chicken houses covering his father's former land. उसके प्रोग्रेस को मापने का, गॉज मतलब होता है मापना, उसके प्रोग्रेस को, वो जो तरक्की कर रहा था, इस बात का अंदाज़ा लगाना, इस बात को मापने का एक ही तरीका था कि उसके पिता की जो पुरानी ज़मीन थी, पहले की जो ज़मीन थी, ठीक है, जो अब नहीं रही, अब Benjy की हो गई, उस ज़मीन पर जो हाउसेज बन रहे थे चिकन के नए नए, मुर्गियों के जो नए नए घर बन रहे थे, उसी से अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि वो कितना आगे बढ़ गया है। And by the fact that he now employed people to help him, और वास्तव में बात ये थी कि अब वो लोग मतलब नौकर चाकर रखने लगे थे, एम्प्लॉई रखने लगे थे उसको मदद करने में, अब अकेले उससे नहीं संभल रहा था। One of these people was a girl named Florence. अब यहाँ से कहानी का अगला पार्ट है, ठीक है, अब कहानी में अलग से ट्विस्ट आएगा। वन ऑफ these, इन सब के अतिरिक्त, वन ऑफ these people, इन लोगों में जो एम्प्लॉय जो आए उनमें काम करने के लिए, उन लोगों में was a girl named Florence, एक लड़की भी थी जिसका नाम फ्लोरेंस था। She had thick heavy legs, उसकी मोटी मोटी टांगे थी, भारी भरकम लड़की थी वो। एंड लूज लिप्स, और एकदम ढीले ढाले होठ थे। एंड अनरिफ्लेक्टिव ग्रे आईज, और एकदम ग्रे कलर की आंखें थी जो एकदम बेकार लग रही थी। That matched Benji's in their apparent simplicity, जो Benjy के सिंप्लिसिटी से मैच कर रहा था, जिस तरह से एकदम बेढंगा मोटे मोटे बाल Benjy के थे, ठीक उसी तरह की वो लड़की भी थी। When Florence bent, जब फ्लोरेंस झुकी, down to clean the chicken houses, chicken house को साफ करने के लिए, which were raised up off the ground, जो ग्राउंड से कुछ ऊपर उठा हुआ था, Benjy could see a gap of bare flesh above her grey stockings. Stockings का मतलब होता है मोजा, ठीक है, तो उसका जो ग्रे कलर का जो मोजा था उसके ऊपर, पैर में मोजा था, उसके ऊपर जो उसकी जो नंगे जो जिस्म थे उसको Benjy ने देखा। और the shadows of deep breasts beneath her smock, smock का मतलब होता है फ्रॉक, लड़कियों का जो फ्रॉक होता है, उसके नीचे से उसने उसकी डीप ब्रेस्ट को देखा, ठीक है, ब्रेस्ट मतलब आप लोग जानते हैं। इन अ लिटिल वाइल, कुछ ही समय के बाद, Benjy was catching Florence about the waist in the warm dark incubator houses.
उस गर्म डार्क अंधेरे इंक्यूबेटर हाउसेज में Benjy उसे पकड़ रहा था, ठीक है। And for the first time in his life, अपनी पूरी ज़िंदगी में पहली बार, he had some other interest besides hen, उसके ज़िंदगी में पहली बार कुछ अलग इंटरेस्ट जगा था मुर्गियों के अलावा, ठीक है। जिस इंटरेस्ट का क्या नाम था? फ्लोरेंस। चलिए अगला पैराग्राफ देखते हैं। थर्टी नाइन नंबर है, it became clear to him, ये बात उसके सामने क्लियर हो चुकी थी, that his father, कि उसके पिता, एंड मदर, और उसकी माँ, did not like Florence, Florence को पसंद नहीं करते थे। This simple, इस सीधे साधे, अनडिस्टिंग्विश्ड गर्ल, ये जो अनडिस्टिंग्विश्ड एकदम अजीब सी लड़की थी, विद अगली लेग्स, एकदम बेकार से पैर, एंड ए माउथ, और एकदम बेकार सा मुंह, that would not keep shut, जो कभी भी चुप नहीं रह सकता था, हमेशा बोलने वाली लड़की थी। But Benjy did not need a distinguished intelligent girl, लेकिन Benjy को एक डिस्टिंग्विश्ड और इंटेलिजेंट गर्ल भी नहीं चाहिए था कि नहीं। Benjy जिस तरह का लड़का था वो चाहता था कि मेरी जो बीवी हो वो भी मेरी ही जैसी हो, ठीक है, मेरी ही तरह सिंपल हो, जो उस पर हुक्म नहीं चलाए। Even if one would have looked at him, अगर कोई दूसरा दूसरी लड़की भी उसके नज़र में आती फिर भी वो उसे पसंद नहीं करता। ही नीडेड अ वुमेन, वो ऐसी महिला चाहता था, to help with the hens, जो मुर्गियों में उसे मदद करे। And soon he was saying that, और जल्द ही उसने कहा, that he and Florence would be married, कि वो और फ्लोरेंस दोनों शादी करेंगे। उसने अपने माता पिता को कह दिया। As with the passbook and land, his father and mother were not prepared for that. यहाँ पे लैंड होगा, ठीक है। पासबुक और ज़मीन की तरह उसके माता पिता इस वक्त भी प्रिपेयर्ड नहीं थे, तैयार नहीं थे। उसकी बातों को सुनकर फिर उनको धक्का लग गया, ठीक है। मैरिड, शादी, aren't you all right as you are, तुम तुम्हारा दिमाग तो ठीक है। Don't you want time to consider it, क्या तुम्हें समय नहीं चाहिए इस बात पर सोचने के लिए। Where are you going to live, तुम कहाँ जाओगे रहने के लिए शादी करके। हेयर, Benjy सेड, Benjy ने कहा कि यहाँ पे रहेंगे और कहाँ जाएंगे। एंड that autumn, और उस ठंडी में, ठंडी ऑटम सीजन में, at the end of his fortieth year, अपने चालीसवें साल, Benjy moved into the house with Florence as his wife. Benjy अपने घर में शादी करके फ्लोरेंस के साथ आ गया। कितने साल के उम्र में? चालीस साल की उम्र में। याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको पूछा जा सकता है।
We will want the front bedroom. Benjy ने कहा कि मुझे वो सामने वाला बेडरूम चाहिए। All their lives his parent and mother his his father and mother had slept in the front bedroom. अपनी पूरी ज़िंदगी उसके माता और पिता उस सामने वाली बेडरूम में सोए, मतलब सामने वाले बेडरूम में उसके माता पिता पूरी ज़िंदगी सोए, लेकिन अब Benjy ने कहा कि मुझे चाहिए। Now they vacated it, अब उन लोगों ने उस बेडरूम को खाली कर दिया, वोकेट कर दिया, खाली कर दिया। And moved into the back, और घर के पीछे जो बरामदा था, घर के पीछे जो घर था, पीछे वाला जो घर था, वहाँ पर जाकर के रहने लगे। This removal hurt them deeply, ये जो रिमूवल था, ये जो उसे Benjy ने जो उसे हटाया था घर से, ये ये बात उन लोगों को एकदम अंदर तक उसे चोट पहुंचाया। But because it was now Benjy's house, लेकिन चूंकि यह Benjy का घर हो चुका था, Benjy ने खरीद लिया था। Because Benjy asked it, और Benjy ने कहा कि मुझे चाहिए। They moved without protest, उन लोगों ने बिना कोई प्रोटेस्ट किए, बिना कोई प्रतिरोध किए, विरोध किए, वो वहाँ से चले गए। Adding a little more to the long chronicle of sacrifice, एक बलिदान की गाथा को जोड़ते हुए अपनी ज़िंदगी में कि चलो एक और बलिदान दिया, अभी तक तो बलिदान ही देते आ रहा था दोनों, ठीक है। फॉरगिविंग Benjy, Benjy को माफ़ करते हुए, because the simple minded can not be expected to understand, कि एक मंद बुद्धि आदमी इस बात को नहीं समझ सकता कि वो अपने माता पिता को अपने घर से निकाल दिया, इसलिए उसने Benjy को इस बार भी ये बात सोच करके माफ़ कर दिया, ठीक है। अपने दिल को दिल को तो किसी बात को लेकर के तो किसी बात को लेकर के तो दिल को दिलासा तो दिलाएगा ना, तो ये बात सोच करके अपने मन को दिलासा दिला रहा है कि ये जो बेटा है वो मंदबुद्धि है, ये जो कर रहा है वो मंदबुद्धि के चलते कर रहा है, ठीक है। But the problem of the girl was different, लेकिन लड़की को लेकर के जो समस्या थी वो अलग थी। It seemed to them, ये उन लोगों को लग रहा था, that the girl was about to take away take Benjy away from them, कि वो जो लड़की थी वो Benjy को उनसे दूर कर देगी। The air in the house became charged deeply with antagonism, उस घर की जो हवाएं थी वो अचानक एंटागोनिज्म से चार्ज हो गई। एंटागोनिज्म का मतलब होता है मनमुटाव, ठीक है। मनमुटाव मतलब बोलचाल बंद हो जाना, बात नहीं करना, झगड़े की भावना हमेशा मन में भरा रहना। उस भावना से उसके घर की जो हवाएं थी वो चार्ज हो चुकी थी। The house itself invisibly but clearly divided, लग तो नहीं रहा था लेकिन अंदर ही अंदर घर जो है वो बट चुका था, ठीक है।
And then presently it became divided in actuality, और अब वास्तव में घर बट चुका था। अप टू दैट, उसके बाद, उस समय के बाद, the four people had eaten together, चार लोग एक साथ खाना खाने लगे। कौन कौन? Benjy के माता पिता, Benjy और Florence। Suddenly Benjy's mother did not like the way Florence scoured the saucepans. Saucepans का सॉस मतलब चटनी होता है और पैन मतलब बर्तन होता है, या फिर सॉस पैन का मतलब होता है खाना बनाने वाले जो बर्तन होते हैं उसको कहते हैं। तो फ्लोरेंस जो उस बर्तन को जो स्काउट करती थी, क्लीन साफ करती थी, वो साफ करना Benjy के माता पिता को अच्छा नहीं, Benjy की माँ को अच्छा नहीं लगता था, पसंद नहीं आया, पसंद नहीं आता था। I always scour them, मैं हमेशा उन उन्हें साफ करती हूँ, उस बर्तन को साफ करती हूँ। किससे? विद सोडा, सोडा से, सोडा से साफ करती हूँ। Soda's always been good enough for me and always will, soda हमेशा मेरे लिए अच्छा है और हमेशा मेरे लिए अच्छा रहेगा। मतलब मैं साफ करूँगी तो सोडा से ही बर्तन साफ करूँगी, मतलब मेरे घर का जो बर्तन है वो सोडा से ही साफ होगा। ठीक है, उसकी माँ ने कहा। When Benjy heard of the quarrel, जब Benjy ने झगड़ा सुना, he had a very simple solution, उसके पास एक सिंपल सा सॉल्यूशन था, दैट सेटल्स इट, जो इस बात को सेटल कर दिया, खत्म कर दिया। ही सेड, उसने कहा, now you eat in the kitchen, अब तुम किचन में खाओ। अपनी माँ को कहा कि तुम अब किचन में खाओ। And we will eat in the other room, और हम लोग दूसरे रूम में खाएंगे। मतलब तुम लोग किचन में खाओ, हम लोग दूसरे रूम में खाएंगे। Benjy ने कहा और प्रॉब्लम खत्म। एंड थ्रू आउट दैट विंटर, और पूरे ठंडी के महीने भर, Benjy and his wife lived in one part of the house and his father and mother in other. उसके Benjy की, Benjy और उसकी वाइफ घर के एक भाग में रहती थी और उसके माता पिता दूसरे भाग में। टू द ओल्ड पीपल, उन बूढ़े माता पिता के लिए, बूढ़े लोगों के लिए, the days began now to seem very long, दिन अब बहुत लंबा लगने लगा था। ठंडी के महीने में दिन छोटा होता है ना, लेकिन उनके लिए बहुत बड़ा दिन लगने लगा। And as they looked out on the land, और जिस तरह जिस प्रकार जब वे अपनी ज़मीन को देखते, they could see the reason, और उन्हें वो कारण समझ में आ जाता कि ये ऐसा मेरे साथ क्यों हुआ है। Where there had once been brown the bare earth, जहाँ जिस ज़मीन को, जो ज़मीन Benjy के माता पिता का था, जो ज़मीन कभी एकदम नंगी रहती थी, मतलब उस पर एकदम ब्राउन कलर की, एकदम भूरी कलर की ज़मीन रहती थी, उस पर कुछ फसल वसल सब नहीं उगता था, उसके पिता नहीं उगाते थे। Rows of winter beans, patches of wheat, जिस पर कभी गेहूं के छींटे रहते थे, गेहूं के ढेर रहते थे, बीन्स के, बीन्स मतलब लत्ती, जो बीन्स होता है, ठीक है, उसके लत्तियाँ रहती थी। There were now only Benjy's chicken house, जहाँ पर अब सिर्फ Benjy का चिकन हाउस है।
The earth was still there, ज़मीन तो अभी भी वहाँ पर है, but the purpose of it no longer concerned them, लेकिन अब जो वहाँ उस ज़मीन का जो पर्पस है वो उनके लिए नहीं था, मतलब ज़मीन उनका अब नहीं रहा। द प्लो हल, द मेयर घोड़ी, द कार्ट गाड़ी, एंड their few tools और उनके कुछ हथियार, stood about in the yard अंगने में अभी भी रखे हुए थे। But now it was truer than ever that without the earth they were useless, लेकिन ये बात एकदम सत्य थी कि अर्थ के बिना, ज़मीन के बिना ये सारी चीज़ें बेकार थी। As the winter went on, जिस तरह जिस प्रकार मतलब ठंडी का महीना जारी था, and the four people were more and more confined indoors, और चार लोग इंडोर्स में ही सीमित रह गए थे, मतलब घर के अंदर ही सीमित रह गए थे। The division in the house became an enormous gap, और घर में जो ये डिवीज़न हुआ था, ये जो विभाजन हुआ था, वो एक विशाल गैप बना दिया था उन चारों लोगों के बीच में, मतलब इस दोनों के बीच में, Benjy और उसकी वाइफ के बीच में और उसके माता पिता के बीच में बहुत बड़ा गैप बना दिया था, अंतर बना दिया था। The two women passed each other on the stairs with with glances of antagonism, और दोनों महिलाएं, मतलब Benjy की माँ और Benjy की बीवी, दोनों महिलाएं सीढ़ी पर जब चढ़ती उतरती थी तो एक दूसरे को मनमुटाव की भावना से देखती, नॉर स्पीकिंग, ना ही बोलती। When Benji's father walked out to preach on Sundays, जब Benjy के पिता रविवार को भाषण देने के लिए निकलते, ही वॉक्ड स्लोली, वे धीरे धीरे चलते, एंड ब्रोकनली, और जैसे अंदर से टूट चुके हों इस तरह से चलते, with the steps of an old man, एक बूढ़े आदमी के कदम से चलते, ठीक है, क्योंकि वो बूढ़े हो चुके थे अब। Only Benjy appeared not to be upset, केवल Benjy ही ऐसा व्यक्ति था जो अपसेट नहीं था। प्री ऑक्यूपाइड, व्यस्त था, प्री ऑक्यूपाइड मतलब व्यस्त, विद his hands, अपने मुर्गियों के साथ। इट वाज एज इफ, ऐसा मानो, the emotions of normal people never penetrated beyond his plump hairy face, कि एक नॉर्मल पीपल का जो, the emotions of normal people, जो एक नॉर्मल आदमी है, ठीक है, जैसे हम और आप हैं, जो नॉर्मल इंसान है उसके जो इमोशंस हैं, इमोशन भावना जो है, never penetrated beyond his plump hairy face and these eyes that looked so harmless and simple still. वो कभी भी नॉर्मल आदमी के जो इमोशन है वो कभी भी उसके चेहरे पर वो इमोशन कभी दिखाई नहीं पड़ता था। And and the eyes that looked, और उसकी जो आंखें हैं वो बिल्कुल हार्मलेस और सिंपल अभी भी दिख रही थी। हार्मलेस का मतलब होता है एकदम हानि रहित, एकदम सीधा सा। But in the end it was It was Benjy who made the decision, लेकिन अंत में फिर से बेंजी ने एक डिसीजन लिया। मम एंड डैड, मम्मी और डैडी, ही सेड, उसने कहा, it would be lot better, ये बहुत ही अच्छा होगा, if you went somewhere else to live, कि आप लोग कहीं दूसरे जगह चले जाएं रहने के लिए। बेंजी, बेंजी, दे सेड, उन लोगों ने कहा, बेंजी ये क्या तुम बोल रहे हो, हम यहाँ से छोड़ करके कहाँ जाएंगे। अब देखिए, चूँकि घर में झगड़ा होता था तो बेंजी तो एकदम सीधा साधा आदमी था, तो वो चाहता था कि झगड़ा नहीं हो, इसलिए उसने अपने मम्मी पापा को बोला कि आप लोग यहाँ से दूर चले जाएं कहीं। A lot better he said, हाँ बहुत अच्छा होगा। This is our house now, ये अब हमारा घर है। बेंजी ने कहा कि ये अब हमारा घर है। We want it, हम और, और इस घर को हम लोग चाहते हैं। I bought the house, मैंने इस घर को ख़रीदा है। Said and I want it now, और मैं चाहता हूँ कि अब ये मेरा हो जाए, आप लोग यहाँ से चले जाएं। Benjy, I bought it and I want it, मैंने इसे ख़रीदा है और मैं इसे चाहता हूँ। बेंजी सेड अगेन, बेंजी ने फिर से कहा, I want you to go, मैं चाहता हूँ कि आप लोग चले जाएं। Benjy, we can't go, his mother said, Benjy, उसकी माँ ने कहा कि बेंजी हम लोग नहीं जा सकते। We go, we got nowhere to go, हम लोग कहीं नहीं जाने वाले। We got nowhere, हम लोग कहीं नहीं जाएंगे। You have to go out, get out now, Benjy shouted, Benjy चिल्लाया कि आप लोगों को जाना ही होगा। As he shouted they realise, जैसे ही वो चिल्लाया उन लोगों ने महसूस किया, more fully than at any time in their lives, अपनी ज़िंदगी में पहली बार, that Benjy was really not right in his head, कि बेंजी सही में दिमाग से सही नहीं है, पागल है। His simple blue eyes were shot suddenly with a wild expression of insane anger, एकदम पागलपन वाला गुस्सा, इंसेन एंगर मतलब पागलपन वाला गुस्सा उसके आंखों में दिखाई देने लगा अचानक। They not only knew that Benjy was a simple minded man, वे केवल ये नहीं जानते थे कि बेंजी एक सिंपल आदमी है, सिंपल माइंडेड आदमी है, who was not fully responsible for his actions, और वो अपने इस एक्शन के लिए पूरी तरह जिम्मेवार नहीं है, वो ये जानते थे। But for the first time, लेकिन पहली बार, struck by this wild eyed burst of anger, उसकी आंखें जो गुस्से से लाल हो चुकी थी, इससे उन्हें पहली बार धक्का लगा, चोट लगा। They were frightened of Benjy too, और वे बेंजी से डरे भी गए थे। ऑल राइट, ठीक है, दे सेड, उन लोगों ने कहा, we will find some way to go, हम लोग खोज लेंगे दूसरा जगह जहाँ पे मुझे जाना है, हमें जाना है। It was little more than a week later, एक सप्ताह के बाद, when Benjy drove his mother and father down into the town, जब उसके जब Benjy ने अपने माता पिता को शहर में जा कर के छोड़ दिया। He now had a small Ford van, उसके पास एक छोटी सी फोर्ड वैन थी, चार पहिए वाली गाड़ी थी। And as he drove the van, और जब वो गाड़ी चला रहा था, with his mother and father, अपने माता पिता को लेकर के, on the driving seat, driving seat पर वो बैठा था। He showed no sign of normal emotion, उसके चेहरे पर कोई भी नॉर्मल इमोशन, कोई भी नॉर्मल इंसान वाला भावना नहीं था। It was clear that, ये बात क्लियर हो चुकी थी कि he did not understand the meaning of affection, उसे प्यार का कोई मतलब नहीं पता था, लगाव का कोई मतलब नहीं पता था। ऑफ बीविल्डरमेंट, बीविल्डरमेंट का कोई मतलब नहीं पता था, मतलब हैरानी परेशानी की कोई मतलब नहीं पता था। और ऑफ डिस्पेयर, और ना ही निराशा का कोई उसके चेहरे पर इमोशन था। He felt, वो वो महसूस किया, एंड स्पोक, और बोला, and thought only in the simplest terms, वो सी वो सिर्फ आ, सोचता था और बोलता था एक सिंपल टर्म में, और वो एकदम सीधा बात होता था। ठीक है, समझ रहे हैं बात कि वो एक वो एकदम सिंपल माइंडेड था। उसने बोला माता पिता को चले जाओ मतलब चले जाओ, अब उसको ये नहीं मतलब है, उसने सोच लिया कि ये जाएंगे तो जाएंगे, ठीक है, और उसे प्यार व्यार से कोई मतलब नहीं था। With the cruel simplicity of a child, एक बच्चे की तरह उसके अंदर एक क्रूअल सिंप्लिसिटी थी, एकदम निर्दयी सिंप्लिसिटी, निर्दयी साधारण साधारण था वो। You will better by yourself in lodgings, आप लोग किसी लॉज में जा कर के रहें, उसने कहा। He said you will be better by yourself, आप लोग अकेले रहेंगे तो अच्छा रहेगा। They did not answer, उन लोगों ने कोई जवाब नहीं दिया, उनके माता पिता ने। They sat with faces made completely immobile by a kind of stupefied resignation very near to grief. मतलब वे लोग बैठे थे, दे सैट बैठे थे, विद फेसेस मेड कम्प्लीटली, उनका चेहरा पूरी तरह से इमोबाइल हो चुका था, मतलब एकदम दुख से भरा हुआ। By a kind of stupefied resignation, एकदम घबराहट से भरा हुआ, वेरी नियर टू ग्रीफ, एकदम दुख में भरा हुआ। दे लिसेंड साइलेंटली, उन लोगों ने एकदम चुपचाप सुना। Because for forty years they had believed, क्योंकि उन लोगों ने चालीस साल तक बस ये विश्वास किया था, Benjy to be not right in his head, कि Benjy अपने दिमाग से ठीक नहीं है। They made allowance for the last time, उन लोगों ने अंत में अलाउंस अलाउ किया, मतलब अनुमति दे दी, हाँ ठीक है। Down in the town the car stopped, बीच शहर में जाकर के कार रुकी। In a street filled entirely with houses, एक गली में, जिस गली में बहुत सारे घर थे। Benjy did not get out of the van, Benjy car से बाहर नहीं निकला। His father's and mother's belongings had already gone on and now they alighted empty handed. वो जो माता पिता <clears throat> उसके माता और पिता के जो सामान थे वो पहले ही जा चुके थे, मतलब उसकी ज़मीन जायदाद सब लूट चुका था और वे एकदम खाली हाथ वहाँ पे खड़े थे। As they stood on the pavement Benjy spoke a few words to them. जब वो वहाँ पे खड़े थे वहाँ, तब Benjy ने उन्हें कुछ शब्द कहा। लुक्ड एट देम, उन पर उन लोगों को थोड़ा देखा। विद अनमूव्ड सिंपल आइज, एकदम साधारण आंखों से। एंड then drove away, और वो तब वहाँ से चला गया गाड़ी लेकर के। When the van had gone, जब गाड़ी चली गई थी, they stood alone on the pavement, वो लोग वहाँ पर गली में एकदम खड़े थे। लुकिंग एट द ग्राउंड, ज़मीन की तरफ देखते हुए। They stood as if they had alighted in a strange place, ऐसे लग रहा था कि मानो किसी अजीब जगह पे आ गए हैं। Were not sure of themselves and did not know what to do, अब उन लोगों को समझ नहीं आ रहा था कि अब क्या करें। Once they had had the earth, जब उन लोगों के पास ज़मीन थी, now it was not possible to tell from their downcast and silent faces whether they all together realize that it too had gone. अब उन लोगों को समझ में आ चुका था कि अब उसके पास जो कुछ भी था वो सब लुट चुका है, जा चुका है। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि उसके यहाँ पर गलती किसकी है? गलती Benjy की है या उसके माता पिता की है जो उसे चालीस साल तक उसे मूर्ख समझते रहे, उसे पागल समझते रहे, उसे मंद बुद्धि समझते रहे। और वो Benjy था भी मंद बुद्धि। तो उनके माता पिता का कर्तव्य ये बनता था कि उसके माता पिता जो भगवान के भरोसे बैठे थे, जो भगवान सब कुछ ठीक करेगा, उनके ज़मीन लौटा देगा, उसके पिता काम करने के बदले भाषण दिया करते थे। अगर आज उसके पिता ने मेहनत करके अपनी ज़मीन खुद वापस ले ली होती, खुद उसकी अपनी ज़मीन खरीद ली होती, तो आज उसे अपने घर से नहीं निकलना पड़ता। आज उसका बेटा उसके अंदर रहता, उसका बेटा उसका बात मानता। लेकिन पागल होने के बावजूद, मंदबुद्धि होने के बावजूद उसके बेटे ने खुद मेहनत की और खुद की मेहनत पर इतना बड़ा एम्पायर खड़ा किया। अपने शहर का सबसे बड़ा पोल्ट्री फार्मर बना, मुर्गी बेचने वाला बना। और उसने अपने पिता की ज़मीन और भी बहुत सारी ज़मीनें उसने खरीदी। और वो समझता नहीं, प्यार मोहब्बत वो समझा नहीं, क्योंकि उसके माता पिता ने कभी उसे प्यार मोहब्बत समझाया नहीं, क्योंकि वो तो उन्हें पागल समझते थे, उसे पागल समझते थे वो लोग। तो इसकी वजह से यहाँ पे गलती देखें तो इसके उनके उसके Benjy के पिता की है, जिसने मेहनत न करके आलसीपन से अपने बेटे के भरोसे बैठे रहे, भगवान के भरोसे बैठे रहे। समझे? तो कैसी लगी कहानी कम कमेंट करके ज़रूर बताएं। और बहुत सारा वीडियो आप लोगों के लिए बना हुआ है, चैनल में जा कर के देखें, बहुत सारे चैप्टर का ऐसे ही इससे भी बेहतर एग्जाम्पल आपको मिलेगा। और आशा है कि आपको इस तरह से कोई नहीं समझाएगा जिस तरह से आपको हमारे चैनल में समझाया जाता है। तो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करें। और मेरा दूसरा चैनल है प्राउड टू बी बिहारी, जिसका लिंक मैं दे दूंगा कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में। आप मेरे चैनल में जाइएगा तो सबसे पहले आपको वही मिलेगा, प्राउड टू बी बिहारी, तो ज़रूर देख लें, सब्सक्राइब कर दें उसको, ठीक है। Bye bye, thank you so much, take care.